हे दोस्तों, welcome to drive extreme India. मेरा नाम है हितेंद्र। तो आज आपके सामने जो गाड़ी खड़ी है ये है Renault की Kiger. तो लुक वाइज बात की जाए तो रियली में काफ़ी अच्छी दिखती है। इसको जब मैंने लॉन्चिंग के वक्त देखा था तो मुझे ये इतना इम्प्रेस नहीं कर पाई थी, पर मैं बिल्कुल गलत था, क्योंकि जब मैंने इसको फ्रंट में जाके देखा, रियली में मेरे सामने जब ये गाड़ी खड़ी थी तो मुझे काफ़ी अच्छा इसका लुक लगा। इवन इसको लोग बोल रहे थे कि ये kwid जैसे दिखती है, पर बिल्कुल भी मैं मना करूँगा उस बात से, डिनाई करूँगा, क्योंकि मुझे भी ऐसा लगा था कि जो इसका फ्रंट लुक है वो काफ़ी सिमिलर लगेगा kwid से, पर जब मैंने साइड बाय साइड इसे देखा kwid से तो बहुत ही ज़्यादा अंतर है। जो इसके नीचे का tri-octa pure vision जो यहाँ पे headlamps दिए गए हैं वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इन्हेंस करते हैं इसको लुक को। ऊपर की तरफ आपको DRL मिल जाता है, बीच में आपको Renault का बड़ा सा लोगो देखने को मिलता है और यहाँ पे पूरी क्रोम की फिनिशिंग की गई है। तो दिखने में रियली में काफ़ी इम्प्रेसिव है, मुझे काफ़ी पसंद आई। तो साइड प्रोफाइल में यहाँ पे आपको अच्छा खासा लुक देखने को मिलता है। ये एक प्रॉपर एक एसयूवी आपको मिलेगी, कूपे शेप दिया है, यानी कि पीछे से ये थोड़ा झुकी हुई है। इसका जो व्हील है वो काफ़ी अच्छा दिया है, डायमंड कट एलॉय व्हील्स है। यहाँ पे आपको 17 इंच के व्हील्स मिलेंगे। पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ आता है, टू टोन में आपको देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल्स मिल जाएंगे और पॉडी कलर डोर हैंडल्स मिल जाएगा, rxz की बैजिंग मिल जाएगी आपको। तो साइड प्रोफाइल इसका अच्छा है। 205 mm का यहाँ पे हाई ग्राउंड क्लियरेंस दिया हुआ है। तो अगर आप ऑफ रोडिंग भी करना चाहते हैं, अब नॉर्मल रोड पे चलाना चाहते हैं, तो वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है। और सबसे अच्छी बात है, अब इसका जो रेयर है ये definitely one of the best compact SUV looks में अगर इसको शामिल किया जाए तो कोई बुराई नहीं होगी, क्योंकि रियली में काफ़ी अच्छी दिखती है। आपको रेयर वाइपर, रेयर वॉशर, ऊपर की तरफ आपको टेल लैम्प्स मिलेंगे, Kiger लिखा हुआ मिल जाएगा, टर्बो की बैजिंग मिल जाएगी, सी शेप एलईडी यहाँ पे आप सी शेप एलईडी यहाँ पे आपको टेल लैम्प्स मिलते हैं, जो कि काफ़ी कूल लगते हैं, मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, यूनिक स्टाइल में दिया है। तो ये रहा इसका बूट स्पेस, यहाँ पे आपको 405 लीटर का पूरा प्रॉपर बूट स्पेस मिलेगा। तो इस सेगमेंट में वन ऑफ द बेस्ट और हाईएस्ट आपको बूट कैपेसिटी के साथ ये आती है Renault की Kiger. वहीं इसके ऑन रोड प्राइस की बात करूं, यानी कि एक बार मैं एक्स शोरूम की प्राइस की बात करूं, यहाँ पे जो ये मॉडल है RXZ 1 litre turbo manual transmission dual tone, तो ये ex showroom price eight lakh seventy two thousand यहाँ पे दिया है। पर इसको ऑन रोड आते आते पर इसको ऑन रोड आते आते टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड तक ये आपको ऑन रोड आ जाएगी। तो चलिए चलते हैं अभी इंटीरियर में, देखते हैं इंटीरियर में क्या हमें नया देखने को मिलता है।
तो अभी हम आ चुके हैं Renault Kiger के अंदर, तो जान लेते हैं हमें क्या देखने को मिलता है। तो शुरुआत करेंगे इसके गेट से। तो जो इसका गेट है यहाँ पे ऑल फोर पावर विंडो देखने को मिलता है और ये जो इसका स्टीयरिंग है ये दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे आपको ऑडियो से कनेक्टेड सारे फीचर्स मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा जो कि आप एमआईडी को अंदर से कनेक्ट कर सकते हो, आप देख सकते हो। एक बार मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको बटन स्टार्ट गाड़ी देखने को मिलेगी। तो ये रहा इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर रियली में काफ़ी अच्छा दिखता है।
याचबद्दल पण त्याही आधी नाईन्टी एट पॉईंट थ्री मिरचीवर तुम्ही ऐकताय.
इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। आप अब यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको चेंज किया तो यहाँ पे आपको एवरेज दिखा दिया इसने। यहाँ पे आपको ये फ्यूल हिस्ट्री दिखाएगा पूरा का पूरा। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा फ्यूल इकोनॉमी आपको दिखाएगा। तो ये सारे फीचर्स इसमें दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखने में काफ़ी अच्छा यहाँ पे दिया हुआ है। ये इसका बूट ओपन हुआ तो बूट भी अगर ओपन होता है तो यहाँ पे आपको बूट ओपन दिखाने लगता है। तो ये रहा इसका centre console. Centre console दिखने में अच्छा है। काफ़ी सारे पार्ट शेयरिंग यहाँ पे किए गए हैं निसान की मैग्नाइट से। जैसे कि ये जो पार्ट है ये आपको Kiger में भी देखने को मिलेगा, मैग्नाइट में भी देखने को मिलेगा और ट्राइबर में भी देखने को मिलेगा। ये इसका ग्लव बॉक्स है, ऊपर की तरफ आपको ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है और नीचे की तरफ भी आपको ग्लव बॉक्स देखने को मिलेगा। और ये इसका touchscreen है और touchscreen में देख लेते हैं क्या-क्या फीचर्स दिए गए हैं। सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे सारे आपको मीडिया से रिलेटेड सारे मिलेंगे। बैक चल के देखते हैं, व्हीकल इन्फॉर्मेशन में देखते हैं। यहाँ पे आपको इको ड्राइविंग भी देखने को मिलने वाला है। ड्राइविंग आपको ये रेटिंग देगा। तो व्हीकल सेटिंग में जाएंगे, रेयर व्यू कैमरा, एक बार इसका रेयर व्यू कैमरा देखते हैं। तो ये रहा इसका rear view camera. Decent quality आपको यहाँ पे मिल जाएगा रेयर व्यू कैमरे का। तो एक गाइड, तो यहाँ पे आपको शायद कोई गाइड नहीं, आपको गाइड नहीं मिलेगा रेयर व्यू कैमरे के पीछे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑल विंडो जो है एक साथ आप लॉक कर सकते हैं। ये हज़ार्ड लाइट का आपको मिलेगा। और यहाँ पे इसका जो एसी वर्क कंट्रोल है ये काफ़ी अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं ये राउंडेड है। और यहाँ पे आपको डिस्प्ले भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ये रहा इसका टेम्परेचर दिखाएगा। ये रहा इसका जो आपको वेंट के जो फ्लो है यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो। auto AC, अगर आप ऑटो करेंगे तो auto AC चालू हो जाएगा। ये एक बार इसको मैं स्लो कर देता हूँ। और ये नीचे की तरफ यहाँ पे आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन, इसमें ऑटो का भी ऑप्शन मिलेगा। और यहाँ पे ये जो बटन है ये एम्बिएंट है, जैसे कि मैंने अभी दबाया तो दबाते ही आपको देख सकते हैं यहाँ पे लाइट आपको देखने को मिल जाती है। यही चीज़ ये देखें यहाँ पे लाइट मिले तो अंधेरे में ये काफ़ी काम देने वाला है। और सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पे दी गई है ये ड्राइविंग मोड, एक बार आपको मैं दिखा देता हूँ। ये इको और नॉर्मल और स्पोर्ट्स मोड इसमें दिया हुआ है। तो कुछ इस तरह से चलता है। जैसे अगर आप इसको अगर घुमाते हैं, जैसे आपने अब इसको ड्राइव मोड अब इसका चेंज किया, एक मिनट, जैसे आपने यहाँ पे ड्राइव मोड चेंज किया तो वहाँ पे स्पोर्ट्स मोड आ गया। उसके बाद यहाँ पे नॉर्मल मोड आ गया। तो ऐसे कुछ आप मोड चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ आपको स्टोरेज स्पेस मिल जाता है, यहाँ पे कुछ ऐसा आपको स्टोरेज स्पेस मिल जाता है। और ये जो है ये मैग्नेटिक है, तो यहाँ पे कोई आपको दिया नहीं कि दबा के निकाले, मैग्नेटिक है। तो मैसिव आपको यहाँ पे स्पेस मिलेगा। और ये इसका हैंड ब्रेक है, तो हैंड ब्रेक रियली में अच्छा है। थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि ये हैंड ब्रेक लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है। तो ये अब यहाँ पे हैंड ब्रेक नहीं लगा है और यहाँ पे हैंड ब्रेक लगा हुआ है। यहाँ पे थोड़ा आपको कंफ्यूजन हो सकता है। और ये कुशनिंग इसकी अच्छी गई है, अच्छी की गई है। मैंने इसका भी इसका टेस्ट ड्राइव लिया, तो टेस्ट ड्राइव लिया तो काफ़ी कंफर्ट मुझे लगा और ओवरऑल क्वालिटी अच्छी लग रही है। जिस हिसाब से देखा जाए तो ऊपर आपको मैनुअल ओ आर वी एम मिले, I R V M मिलेगा। यहाँ पे वैनिटी मिरर मिल जाती है, यहाँ पे भी वैनिटी मिरर मिल जाएगी और यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाएंगे ऊपर की तरफ। तो कुछ इस तरह से इसका आपको फ्रंट लुक देखने को मिलता है। तो एक बार चलिए चलते हैं यहाँ के इसके बैक सीट पे। और एक जो इसका सीट बेल्ट है ना, वो थोड़ा मुझे मतलब आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा सीट बेल्ट लगाने के लिए, क्योंकि ये काफ़ी अंदर दिया, थोड़ा ये ऊपर होता तो ज़्यादा अच्छा होता। तो चलिए पीछे की तरफ चलते हैं। तो भाई इंटीरियर में चलते हैं पीछे की तरफ। तो यहाँ पे अच्छा खासा आपको नी रूम देखने को मिलने वाला है। आ, ये इसके जो डोर लॉक की ये काफ़ी अच्छा दिया है। यहाँ पे नी रूम अच्छा मिलता है, कंफर्ट है। पीछे की तरफ आपको एसी वेंट मिल जाएंगे और रूमीनेस आपको अच्छा लगता है। और ये रहा, इसमें आपको हेडरेस्ट मिलेगा, बीच में आपको सेंटर आर्मरेस्ट देखने को मिलेगा। तो कुछ इस तरीके से आपको मिलेंगे। तीन लोग यहाँ पे आराम से बैठ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। डैशबोर्ड का लुक काफ़ी अच्छा लगता है मुझे, दिखने में काफ़ी पसंद आया, अट्रैक्टिव है। आप जब अंदर बैठेंगे तो आपको एक अच्छा फील होने वाला है। गाड़ी को मैंने चला के देखा तो गाड़ी चलने में अच्छी है। जो इसका पिकअप एंड पावर है वो आपको काफ़ी अच्छा दिया है। ये वेरिएंट एक टर्बो इंजन है, यहाँ पे आपको 100 पीएस का पावर मिलेगा और रियली में जब आप चलाएंगे तो आपको एक पंची जो नेस है वो आपको आता है। एक जब इसका मैं एक फुल ड्राइव रिव्यू करूंगा तो आपको बताऊंगा। तो चलने में अच्छा है, रिस्पॉन्स अच्छा है, हैंडलिंग अच्छी है। हैंडलिंग भी मुझे काफ़ी पसंद है। अब स्लो स्पीड पे ये काफ़ी सॉफ्ट हैंडलिंग हो जाता है, हाई स्पीड पे वो उसी तरह से हार्ड भी हो जाता है, तो मुझे काफ़ी पसंद आया।
यह है Kiger का इंजन। तो यहाँ पे हमें वन लीटर का एनर्जी इंजन जो कि non turbo one litre turbo engine और one litre turbo CVT transmission के साथ आता है। और इसके पावर फिगर्स की बात की जाए तो वन लीटर जो आपको नॉन टर्बो है वहाँ पे 72 पीएस का पावर मिलेगा और 96 एनएम का टॉर्क, ए मैनुअल ट्रांसमिशन और एएमटी दोनों में आएगा। और जो टर्बो चार्ज इंजन है यहाँ पे हमें 100 पीएस का पावर देखने को मिलेगा, 160 एनएम का टॉर्क, जो कि अभी आपके सामने गाड़ी खड़ी हुई है। ये सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन में देखने को मिलेगा। अगर आप सीवीटी की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा टॉर्क कम देखने को मिलेगा, बाकी पावर फिगर सब सेम ही दिया है, यानी कि 150 एनएम का टॉर्क और 100 पीएस का पावर यहाँ पे देखने को मिलता है।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। जल्दी ही इस गाड़ी का मैं फुल डिटेल वीडियो लेके आऊँगा विद टेस्ट ड्राइव। तो चलिए मिलते हैं ऐसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।